डियर स्टूडेंट्स, मैं Ramawatar Kantiwal इस ऑनलाइन इंग्लिश क्लास में एक बार पुनः सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने chapter number seven the lady और the tiger, महिला अथवा बाघ का फर्स्ट पार्ट पढ़ा था। उसके आखिर में हमने पढ़ा था कि राजा का व्यक्तित्व शांत था जब हर चीज़ व्यवस्थित होती थी, लेकिन जब वह कभी छोटी सी बाधा होती थी तो वह अत्यंत प्रसन्न और खुश हो जाता। उसे अच्छा लगता था जब चीज़ें गड़बड़ हो जाती, क्योंकि इसका मतलब ये होता था कि वह उन्हें तब ठीक कर सकता था। उसे टेढ़ी मेढ़ी चीज़ को सीधा करने में, जीवन के उबड़ खाबड़ स्थानों को कुचल कर समतल कर देने में बड़ा मज़ा आता था। स्टूडेंट्स, आज हम उसी का नेक्स्ट पार्ट सेकंड पढ़ेंगे। He decided that there should be a way to add culture to the lives of his subjects. उसने निश्चय किया कि उसके प्रजाजनों की जिंदगियों में संस्कृति को जोड़ने का कोई तरीका होना चाहिए। किसने? राजा ने। ही डिसाइडेड, उसने निश्चय किया, दैट कि there should be a way, एक तरीका होना चाहिए, टू ऐड कल्चर, संस्कृति को जोड़ने का, to the lives of his subjects, उसके प्रजाजनों की जिंदगियों में। सब्जेक्ट मीन्स जनता, लिव्स मीन्स जिंदगियां। His method was the public arena, उसका तरीका होता था सार्वजनिक क्रीड़ांगन। हिज मेथड वाज, उसका तरीका था, द पब्लिक एरिना, सार्वजनिक क्रीड़ांगन। There humans and beasts performed before audiences, वहाँ मनुष्य और जानवर दर्शक गणों के समक्ष करतब करते थे। कहाँ पर? उस सार्वजनिक क्रीड़ांगन में। देर वहाँ, ह्यूमंस मनुष्य, एंड बीस्ट्स और जानवर, परफॉर्म करतब करते थे, बिफोर ऑडियंसेस दर्शक गणों के समक्ष। But his fancies asserted themselves here, लेकिन उसकी कल्पनाओं ने यहाँ स्वयं को प्रदर्शित किया। बट लेकिन his fancies उसकी कल्पनाओं ने असर्टेड प्रदर्शित किया देमसेल्वेज स्वयं को। हियर यहाँ पर। The arena that he built was not for the honour and glory of gladiators. जो क्रीड़ांगन उसने बनाया था वह योद्धाओं के सम्मान और यश के लिए नहीं था। The arena वह क्रीड़ांगन that he built जो उसने बनाया था was not for the honour and glory of gladiators. वह योद्धाओं के सम्मान और यश के लिए नहीं था। ऑनर मीन्स सम्मान and glory means Yash of gladiators. Gladiators means योद्धा। It was not for beasts to fight each other to the finish. यह है जंगली जानवरों के लिए नहीं था जो एक दूसरे से लड़कर एक अथवा दूसरे को समाप्त कर दें। It was not for beasts, ये जानवरों के लिए नहीं था। टू फाइट ईच अदर, जो एक दूसरे से लड़कर टू द फिनिश एक दूसरे को समाप्त कर दें। It was not even for throwing religious heretics to the lions. यह अधर्मियों अथवा विधर्मियों को शेरों के समक्ष फेंक देने के लिए भी नहीं था। It was not even for, ये नहीं था, थ्रोइंग फेंक देने के लिए, रिलीजियस हेरिटिक्स अधर्मियों अथवा विधर्मियों को टू the lions शेरों के सामने। यानी जो सार्वजनिक क्रीड़ांगन था ये न तो योद्धाओं के सम्मान और यश के लिए था, न ही जंगली जानवरों के लिए था जो एक दूसरे से लड़ते हुए एक दूसरे को समाप्त कर दें, और न ही ये अधर्मियों अथवा विधर्मियों को शेरों के सामने फेंक देने के लिए था। It was he believed for the purpose of widening and developing the mental energies of his pupil.
वह ऐसा उसका विचार था कि उसके लोगों की मानसिक क्षमताओं को विस्तृत करने और विकसित करने के उद्देश्य से बनाया गया था। ही बिलीव, ऐसा उसका विचार था। कैसा विचार था उस क्रीड़ांगन के प्रति? It was for the purpose of widening and developing the mental energies of his people, कि उसके लोगों की मानसिक क्षमताओं को विस्तृत करने और विकसित करने के उद्देश्य से बनाया गया था। पर्पज मीन्स उद्देश्य, ऑफ वाइडनिंग विस्तृत करने के लिए, एंड डेवलपिंग विकसित करने के लिए, द मेंटल एनर्जीज मानसिक क्षमताओं को, ऑफ his pupil उसके लोगों के। It was a it was a vast amphitheatre with encircling galleries, mysterious vaults and unseen passages. ये है एक विशाल गोलाकार अथवा अंडाकार रंगमंडल था जिसके चारों और दीर्घाएं, रहस्यमय कमरे तथा अदृश्य गलियारे थे। It was a vast amphitheatre. ये एक विशाल गोलाकार अथवा अंडाकार रंगमंडल था। एम्पीथिएटर रंगमंडल with encircling galleries, mysterious vaults and unseen passages, जिसके चारों ओर गैलरीज, दीर्घाएं, मिस्टीरियस वॉल्ट्स, रहस्यमय कमरे एंड अनसीन पैसेजेस और अदृश्य गलियारे थे। It was to be a means for poetic justice. यह आदर्श न्याय का एक साधन बनना था। It was to be, ये इसको बनना था, a means for poetic justice, आदर्श न्याय का एक साधन। मीन्स मीन्स साधन, पोइटिक जस्टिस मीन्स आदर्श न्याय। It was to be a place where crime was punished और virtue rewarded all by chance. वह एक ऐसा स्थान था जहाँ अपराधियों को दंड अथवा सदाचार को पुरस्कृत किया जाए, वह भी संयोग मात्र से। यानी जो एम्पी थिएटर रंगमंडल था, क्रीड़ांगन था, ये क्या था? It was to be a place, यह एक ऐसा स्थान होना था वेर जहाँ पर क्राइम वाज पनिश्ड, जहाँ अपराध को दंड दिया जाए और वर्च्यू रिवार्डेड, और सदाचरण को पुरस्कृत किया जाए। ऑल बाय चांस, संयोग मात्र से। When the king was interested in people and their crimes, he would dictate that their fate should be decided in the arena. जब राजा लोगों तथा उनके अपराधों में रुचि लेता था तो वह हुक्म देता था कि उनके भाग्य का निर्णय युद्ध स्थल पर होना चाहिए। व्हेन, जब the king was interested in people and their crimes, जब राजा लोगों और उनके क्राइम्स, अपराधों में रुचि लेता था तो ही वुड डिक्टेट, तो वह हुक्म देता, डिक्टेट हुक्म देता, दैट की their fate should be decided in the arena, कि उनके भाग्य का निर्णय युद्ध स्थल पर होना चाहिए। एरिना मीन्स युद्ध स्थल। The king knew no traditions from other kingdoms, ये राजा अन्य राजों, राज्यों की परंपराओं को नहीं जानता था। This king knew no traditions, ये राजा परंपराओं को नहीं जानता था, फ्रॉम अदर किंगडम्स, अन्य राज्यों की परंपराओं को। He only allegiance was to himself and his own fancies, उसकी एकमात्र निष्ठा स्वयं तथा उसकी स्वयं की कल्पनाओं के प्रति थी। His only allegiance, उसकी एकमात्र निष्ठा, वाज टू हिमसेल्फ, स्वयं एंड his own fancies, और उसकी स्वयं की कल्पनाओं के प्रति थे। This fancy the chance fate decision in the arena come about because of his romantic yet barbaric idealism. वह कल्पना संयोग भाग्य द्वारा युद्ध स्थल में निर्णय उसके भावुक एवं कल्पनाशील लेकिन बर्बर आदर्शवाद के कारण थे। उसकी जो फैंसीज थी, कल्पनाएं थे, दिस फैंसी ये कल्पना, the chance fate decision in the arena, संयोग भाग्य द्वारा युद्ध स्थल में निर्णय, चांस फेट संयोग भाग्य, डिसीजन निर्णय, इन द एरिना युद्ध स्थल, यानी संयोग भाग्य द्वारा युद्ध स्थल में निर्णय। Come about because of his romantic, उसके भावुक एवं कल्पनाशील, येट लेकिन बारबेरिक आइडियलिज्म, बर्बर आदर्शवाद के कारण थे। स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। इसका रिमेनिंग पार्ट अगले वीडियो में दिया जाएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.